आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जहां दोस्तों पचास सीटों का Exit Poll सामने आ चुका है। तीन चरणों की वोटिंग समाप्त होने के बाद कौन है आगे, कौन है पीछे, कौन बनेगा मुख्यमंत्री, लगभग तस्वीर जो है वो साफ हो चुकी है। तो सबसे बड़ा Exit Poll सामने आ चुका है, कौन बनेगा मुख्यमंत्री, इसके लिए सभी दिग्गजों का फैसला ई वी एम में यहां पर कैद हो चुका है। सबसे पहले बात करते हैं बाबूलाल मरांडी के लिए भी यहां पर चुनाव संपन्न हो चुका है। हेमंत सोरेन जो बड़े दिग्गज यहां पर है और यहां पर कांग्रेस महागठबंधन है, उनका भी फैसला ई वी एम में कैद हो चुका है। रघुबर दास यहां पर, उनका भी फैसला यहां पर ई वी एम में कैद है, हालांकि बी जे पी से अलग हो चुके हैं और उनका भी फैसला ई वी एम में कैद हो चुका है। तीन चरणों की वोटिंग समाप्त हो चुकी है, जिसमें पहले चरण के लिए तेरह सीटों पर जो है यहां पर वोटिंग हो चुकी है। अगर बात करें तो दूसरे चरण के लिए यहां पर बासठ फीसदी मतदान हुआ है और बीस सीटों पर यहां पर चुनाव संपन्न हुआ है। तीसरे चरण के लिए भी यहां पर वोटिंग समाप्त हो चुकी है, सत्रह सीटों पर बासठ फीसदी यहां पर मतदान हुआ है। अब किसके पक्ष में कितने वोट गए हैं जनता ने तय कर दिया है और लगभग ये तस्वीर जो है वो साफ हो चुकी है, क्योंकि पचास सीटों पर यहाँ पर मतदान हो चुका है। इक्यासी सीटें यहाँ से कुल आती हैं, चौबीस जिले यहाँ से आते हैं। तो यहाँ पर सोलह दिसंबर और बीस दिसंबर का ही यहाँ पर जो है वोटिंग बाकी है। तीन चरणों का मतदान समाप्त हो चुका है और पहले चरण की तेरह सीटों के लिए जो जानकारी, जो आंकड़े यहाँ पर निकलकर सामने आए हैं, उसके अनुसार बी जे पी को चार सीट, कांग्रेस महागठबंधन को, जिसमें जे एम एम कांग्रेस और आर जे डी का जो महागठबंधन है उसको सात सीट जा सकती है, जे वी एम के लिए एक सीट और आरसू पार्टी के लिए एक सीट यहां पर जा सकती है। दूसरे चरण की बीस सीटों के लिए अगर जानकारी आपको दिखाएं तो बी जे पी को पांच सीट, महागठबंधन के लिए यहाँ पर चौदह सीटें, जे एम एम के खाते में एक सीट, आरसू पार्टी के खाते में एक भी सीट यहां पर जाती नजर नहीं आ रही है। और तीसरे चरण की सत्रह सीटों का Exit Poll के आंकड़े अगर दिखाएं तो बी जे पी को छह सीट, कांग्रेस महागठबंधन को सात, जे वी एम के खाते में तीन, ए जे एस जो पार्टी उसके खाते में एक सीट जा सकती है। दो हज़ार चौदह के आंकड़े भी आपको दिखा दें, इन तीनों चरणों के लिए अब तक किस पार्टी को कितनी सीटें दो हज़ार चौदह के अंदर मिली थी, तो बी जे पी के खाते में अब तक बी जे पी को इन पचास सीटों के अंदर बी जे पी को इक्कीस सीटें, जे एम एम के खाते में बारह सीटें, कांग्रेस के लिए यहां पर तीन और जे वी एम को पांच और आरसू पार्टी के खाते में चार सीट, अन्य के खाते में पांच सीट गई थी। दो हज़ार चौदह में इन पचास सीटों के अंदर कांग्रेस, यहां पर आर जे डी और यहां पर जे एम एम के बीच कोई गठबंधन नहीं था। तो झारखंड के लिए अब तक पचास सीटों पर मतदान हो चुका है और ऐसे में अगर बात करें तो सभी जो दिग्गज हैं उनका यहां पर ई वी एम में फैसला कैद हो चुका है। लेकिन कई बड़े एक्सपर्ट लोग और कई बड़े यहां पर न्यूज का अपना ओपिनियन है और उन सभी के आंकड़ों के आधार पर क्या यहां पर पचास सीटों के लिए आंकड़े बन रहे हैं। देखिए, सबसे पहले ये जिस जो पार्टी उसके लिए दो सीटें जा सकती हैं, क्योंकि ये बी जे पी से अलग हो चुके हैं।
ऐसे में इनको नुकसान हो सकता है। और महागठबंधन के लिए इस बार पच्चीस सीटें जा रही हैं। जहां दोस्तों इन पचास सीटों में से पच्चीस सीटें महागठबंधन के खाते में जा रही हैं और बीजेपी के खाते में देख सकते हैं आप सोलह सीटें, इक्कीस से घटकर बीजेपी सोलह पर आ रही है, क्योंकि बीजेपी को नुकसान हो रहा है, अकेले ही चुनावी मैदान में है। हालांकि बीजेपी का नारा पैंसठ पार का ये होगा या नहीं, अभी दो चरणों का मतदान बाकी है और क्या इसके लिए आंकड़े बनते हैं ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जे वी एम के खाते में अब तक चार सीट यहां पर जा सकती हैं इन पचास सीटों के अंदर, जो यहां पर आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं। इनके अनुसार तीन सीटें अन्य के खाते में भी जा सकती हैं। ये तीन चरणों का opinion poll, exit poll और कई बड़े यहाँ पर एक्सपर्ट लोगों की राय है, उनके आधार पर कि झारखंड के लिए दो हज़ार उन्नीस के लिए कौन बनेगा मुख्यमंत्री, ये तेईस दिसंबर को तय हो जाएगा। लेकिन आपको क्या लगता है इन पचास सीटों में से किस पार्टी को कितनी सीटें जा सकती हैं, तो अपनी राय भी दे सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आने वाली जानकारी का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलता रहे। और एक और नई जानकारी के साथ, एक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।